केंद्र सरकार द्वारा पारित किसान विरोधी कानून के विरोध में पूरे भारत भर के किसान हड़ताल पर है। किसानों ने तय किए गए 8 दिसंबर के भारत बंद को हिंगना के पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग के नेतृत्व में कड़ाके का बंद रखा गया। महाविकास अघाड़ी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने हिंगना रायपुर में रैली निकाली और भारत बंद का आह्वान किया, जिसमें लोगों का भारी समर्थन मिला। केंद्र सरकार ने बिना किसी चर्चा के एक नया कृषि कानून बनाया है और किसानों के लिए दमनकारी प्रावधान लागू किए हैं। इस मुद्दे पर केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच विचार विमर्श का सिलसिला फिलहाल रहा। इसलिए इस कानून के खिलाफ किसानों के आंदोलन को तेज करने के लिए देश भर के किसान संगठनों ने 8 दिसंबर को देशव्यापी भारत बंद बुलाया था। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी इस भारत बंद का पूरा समर्थन कर रही है, ऐसा रमेश चंद्र बंग ने कहा। पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, जिला परिषद महिला बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बुढ़ारे, जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी तालुका अध्यक्ष प्रवीण खाड़े, शिवसेना तालुका प्रमुख जगदीश कनेर, युवक कांग्रेस के nagpur जिला महासचिव शशिकांत थोटे, शिवसेना माजी तालुका प्रमुख नंदू कनेर, पंचायत समिति सदस्य सुनील बुदाड़े, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी युवक कांग्रेस तालुका अध्यक्ष आशीष पुन, शिवसेना हिंगना शिवसेना शहर अध्यक्ष विष्णु कोल्हे, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी किसान सेल तालुका अध्यक्ष राजू गोतमारे, सरपंच प्रेमलाल भलावी, उपसरपंच दीपावली कोहाड़, गटनेते गुणवंता चामटे, युवराज पुंड, प्रवीण घोड़े, सदस्य शिराज शेटे, चित्रा इटनकर, दत्तू अड्याकवर, रफीक महाजन, सुनीता नागपुरे, जावेद महाजन, लक्ष्मण बोंदलखेड़े, स्वीटी इटनकर, शिवसेना तालुका संगठक विजय नाटके, अलकेश बुधे, प्रेम सावरकर, फिरोज शेख, नंदू इटनकर, राजेंद्र कोल्हे, दीपलक्ष्मी लाड, हरिभाऊ चिंचपुरे, सिद्धार्थ बागड़े, फिरोज शेख, हनुमंत लक्षर, अजीत वाघमारे, तारुष बांद्रे, तेजस तनोरे, संतुन वडनेकर, सूरज पवार, सुनील महाजन, संजय चतुर, शेषराव बंसोड़, नामदेव इंगवे, सचिन हुडे, प्रकाश सोनकुसरे, इरफान शेख आदि के साथ राष्ट्रवादी कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, शिवसेना व मित्र पक्ष महाविकास अघाड़ी के कार्यकर्ता और पदाधिकारी बड़ी संख्या में उपस्थित थे। हिंगना से आशीष गुंडा ने INBCN news nagpur.